प्रिय छात्रों, आज हम class 7th की बुक RAINBOW के चैप्टर नंबर 8 MAHATMA GANDHI का हिंदी अनुवाद करना सीखेंगे। MAHATMA GANDhi के नाम से हम सभी परिचित हैं और इनके बारे में और कुछ याद करते हैं। देखिए क्या होता है इस चैप्टर में। In India we call MAHATMA GANDHI Bapu और राष्ट्रपिता। भारत में हम MAHATMA GANDhi को बापू या राष्ट्रपिता कहते हैं। His full name was Mohandas Karamchand Gandhi. उनका पूरा नाम, फुल नेम मीन्स पूरा नाम, उनका पूरा नाम मोहनदास करमचंद गांधी था। He was born, born means पैदा हुए थे, on second October 1869 at Porbandar in Kathiawar, Gujarat. उनका जन्म गुजरात के काठियावाड़ के पोरबंदर में 2 अक्टूबर अट्ठारह सौ उनहत्तर को हुआ था। His father's name was Karamchand Gandhi. उनके पिता का नाम करमचंद गांधी था। His mother's name was Putlibai. उनकी माता का नाम पुतलीबाई था। His wife was Kasturba Gandhi. उनकी पत्नी का नाम कस्तूरबा गांधी था। तो ये इनका परिचय था। और ये भी हम सभी जानते हैं कि उन्होंने देश के लिए क्या किया। जो आज़ादी की लड़ाई हुई थी हमारे देश में ब्रिटिशर के खिलाफ, उसमें उन्होंने बहुत ही बढ़ चढ़कर भाग लिया था और हमारे देश को इन्होंने ही आज़ादी दिलाई थी। Gandhi ji lived the life of a common man. Common means सामान्य, लाइफ मीन्स जीवन, लिव्ड मीन्स जिए। गांधी जी एक सामान्य आदमी की तरह जिए। And kept himself away from luxuries. Kept away दूर रखा, लग्जरीज मीन्स विलासिताओं से, अर्थात आराम की वस्तुओं से, हैं। उन्होंने अपने आप को आरामदायक जीवन से अलग रखा। गांधी जी ने एक सिंपल आदमी की तरह जीवन जिया और उन्होंने विलासिता की वस्तुओं से अपने आप को दूर रखा, विलासिताओं से अपने आप को दूर रखा। जो वस्तुएं आरामदेह होती हैं उसे कहते हैं विलासिता, जैसे अच्छे कपड़े पहनना, अच्छे घरों में रहना, इस तरह से उन्होंने इन चीज़ों से अपने आप को दूर ही रखा था। हमने देखा भी है कि सिर्फ क्या पहनते थे वो, सिर्फ ये कपड़े पहनते थे। तो जो विलासिता थी उन्होंने अपने आप को इससे दूर रखा था। <clears throat> He was very honest and truthful from his childhood. Honest means ईमानदार, ट्रुथफुल सच्चे, और चाइल्डहुड मीन्स बचपन से, फ्रॉम मीन्स से हैं। तो वह अपने बचपन से ही सच्चे और हाँ ईमानदार और सच्चे थे। Once he read the story of Shravan Kumar. एक बार उन्होंने श्रवण कुमार की कहानी पढ़ी थी। वंस मीन्स एक बार, रीड मीन्स पढ़ी थी, स्टोरी मीन्स कहानी। एक बार उन्होंने श्रवण कुमार की कहानी को पढ़ा था। हाँ, उनके बारे में हम सभी जानते हैं कि श्रवण कुमार अपने अंधे माता पिता को अपने कंधे पर बैठाकर एक तरह से कांवर बनाकर उनको उन्होंने सारे तीर्थ स्थानों की यात्रा कराई थी। तो क्या हुआ था वो, <clears throat> उन्होंने वो कहानी एक बार पढ़ी थी। Sarwan used to carry his old and blind parents in basket slung on a bamboo yoke. Sarwan carry means ले गए, ओल्ड बूढ़े, ब्लाइंड पेरेंट्स अंधे माता पिता को। सरवन अपने अंधे माता पिता को बास्केट स्लंग, बास्केट्स टोकरियाँ, स्लंग लटकी हुई, बम्बू योक कह सकते हैं इसे हम बांस के जुए पर, या हम ऐसा कह सकते हैं इसको basket slung on a bamboo yoke कह सकते हैं पूरी कामर है, अपनी कामर पर, अपने कंधे पर कामर रखकर वे अपने माता पिता को ले जाया करते थे। कहाँ? तीर्थ स्थानों पर, जैसे हमने पढ़ा लगा। Gandhi ji was deeply touched by his devotion toward his old parents. Devotion means निष्ठा, डीपली मीन्स गहराई से, टच मीन्स छुआ है। गांधी जी ने, गांधी जी ने उनकी बूढ़े माता पिता के प्रति निष्ठा को बहुत गहराई से छुआ। गांधी जी को उनकी श्रवण कुमार की निष्ठा ने बहुत गहराई से छुआ, अर्थात वह भी उन्हीं की तरह बनना चाहते थे। He decided to be like Sarwan and serve his parents. उन्होंने भी निर्णय किया कि वह भी सरवन की तरह बनेंगे, टू बी बनेंगे कि वह भी सरवन की तरह बनेंगे, एंड सर्व हिज पेरेंट्स, और अपने माता पिता की सेवा करेंगे। सर्व मीन्स सेवा करना। He went to England to obtain a law degree. Law means विधि या कानून, डिग्री मीन्स उपाधि। वह ब्रिटेन को कानून की उपाधि लेने के लिए गए, या फिर ब्रिटेन में कानून की शिक्षा प्राप्त करने के लिए वह गए। आफ्टर ऑब्टेनिंग हिज डिग्री, अपनी उपाधि प्राप्त करने के बाद, या हम कह सकते हैं डिग्री भी, अपनी डिग्री प्राप्त करने के बाद he return to India in 1893। वह भारत को अट्ठारह सौ तिरानवे में लौटे। रिटर्न मीन्स लौटे। He was restless, restless means क्या होता? बेचैन, परेशान। टू सी हिज कंट्रीमैन, वह बेचैन थे अपने देशवासियों को देखकर। कंट्रीमैन मीन्स देशवासियों, वह अपने देशवासियों को देखकर परेशान थे। क्यों? Suffering under the foreign rule, विदेशी शासन के अधीन कष्ट उठाता हुआ अपने देशवासियों को देखकर क्या हुए, बहुत ही बेचैन हुए थे। So he devoted his entire life for the upliftment of the poor.
सो ही डेवोटेड, इसलिए उन्होंने प्रतिज्ञा ली, डेवोटेड प्रतिज्ञा ली, हिज एंटायर लाइफ की अपना सारा जीवन, एंटायर मीन्स पूरा और लाइफ मीन्स जीवन, अपना सारा जीवन, for the upliftment of the poor, upliftment उत्थान या फिर ऊंचा उठाना है, कि वह अपना सारा जीवन, उन्होंने प्रतिज्ञा ली कि वह अपना सारा जीवन निर्धनों को ऊपर उठाने में लगाएंगे। And do free his country from the clutches of the British rule. Free means आज़ाद कराना या स्वतंत्र कराना, और क्लच मीन्स चंगुल से, और ब्रिटिश रूल मीन्स ब्रिटिश शासन से। और वह अपना सारा जीवन अपने देश को ब्रिटिश शासन से स्वतंत्र कराने के लिए लगाएंगे। थोड़ा वाक्य लंबा, दोबारा देख सकते हैं। इसलिए उन्होंने प्रतिज्ञा ली कि वह अपना सारा जीवन गरीबों को, गरीबों के उत्थान में लगाएंगे और वह अपने देश को अंग्रेज़ों के शासन से मुक्त कराने में लगाएंगे, चंगुल से मुक्त कराने में लगाएंगे। क्लच मीन्स होता पकड़, लेकिन चंगुल कह सकते हैं। He led the freedom movement against the British government. Led means अगुवाई की या चलाए। उन्होंने, अ, स्वतंत्रता आंदोलन ब्रिटिश सरकार के खिलाफ चलाए, या ऐसा कह देंगे कि उन्होंने ब्रिटिश सरकार के खिलाफ स्वतंत्रता आंदोलन चलाए। एंड स्टार्टेड सत्याग्रह, और उन्होंने सत्याग्रह आरंभ किया। नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट, और उन्होंने, नॉन कोऑपरेशन मीन्स क्या होता है, असहयोग आंदोलन, और उन्होंने असहयोग आंदोलन भी चलाया। मूवमेंट मीन्स आंदोलन, उन्होंने असहयोग आंदोलन भी चलाया। डांडी साल्ट मार्च, और उन्होंने, अ, डांडी नमक यात्रा भी चलाई, निकाली। क्वाइट इंडिया मूवमेंट, और भारत छोड़ो आंदोलन चलाया। एंड सिविल डिसओबीडियंस मूवमेंट, और सविनय अवज्ञा आंदोलन भी उन्होंने चलाया। तो इन्होंने जो है देश को आज़ाद करने के लिए एक, अ, यहाँ से दोबारा देखते हैं, बहुत लंबा वाक्य हो गया। He led the freedom movement against the British government, उन्होंने ब्रिटिश शासन के खिलाफ स्वतंत्रता आंदोलन चलाए, जिनमें कि, अ, सत्याग्रह, असहयोग आंदोलन और डांडी नमक यात्रा और भारत छोड़ो आंदोलन और सविनय अवज्ञा आंदोलन भी इन्होंने चलाए। किसके खिलाफ? अंग्रेजों के खिलाफ। Ultimately India got freedom on twenty fifth August nineteen hundred forty seven. अंत में, अल्टीमेटली मीन्स अंतोतगतवा या अंत में, अंत में उनको India got freedom, Bharat को 15 अगस्त 1947 को आज़ादी मिली। जैसा हम सभी जानते हैं कि इन्होंने जो है, इनके साथ साथ और भी बहुत से लोगों ने इनका सहयोग दिया था, लेकिन ये लीड में थे, सबसे आगे थे, तो इन्हीं के बारे में हम बात कर रहे हैं इस, इस चैप्टर में तो सिर्फ, लेकिन बहुत से स्वतंत्रता संग्राम सेनानी थे हमारे, जिन्होंने कि हमारे देश को आज़ाद कराने में अपना योगदान दिया था। <clears throat> MAHATMA GANDHI is known for his principles of non violence all over the world. MAHATMA GANDHI is known, MAHATMA GANDHI जाने जाते हैं फॉर हिज प्रिंसिपल्स। क्या होता है प्रिंसिपल्स मीन्स सिद्धांत, अपने सिद्धांत, अहिंसा। क्या होता है नॉन वायलेंस मीन्स अहिंसा। एंड गांधी जी अपने सिद्धांत अहिंसा के लिए सारे संसार में जाने जाते हैं। वर्ल्ड मीन्स संसार। He led a saintly life, उन्होंने एक संत की तरह जीवन बिताया। उन्होंने एक संत की तरह जीवन बिताया। जैसा हम जानते हैं कि जो संत होते हैं बहुत ही सिंपल रहते हैं, तो ऐसे ही गांधी जी ने भी देख रहे हैं हम वहाँ कि उन्होंने बहुत ही सिंपल कपड़े भी बहुत कम पहनते थे, हैं इस तरह से ही, और अभाव में इस तरह से वो रहते थे। तो उन्होंने बहुत ही एक सिंपल जीवन। And was against all sort of injustice and inequality prevailing in the society. उन्होंने बहुत सादा जीवन बिताया और अगेंस्ट मीन्स खिलाफ थी, सोर्ट मीन्स प्रकार की, इनजस्टिस मीन्स अन्याय, और इन इनइक्वालिटी मीन्स असमानता, प्रीवेलिंग फैली हुई थी, और सोसाइटी मीन्स समाज। इसकी मीनिंग थोड़े हार्ड है, कृपया इन मीनिंगों को अपने अपनी कॉपी में लिख लें जिससे कि दोबारा भी आप देख सकें। And was against all sorts injustice, और वे सभी प्रकार के अन्यायों से और असमानता से, असमानता के खिलाफ थे जो कि उस समय समाज में फैली हुई थी। जो हमारा समाज था उसमें आ, क्या अन्याय असमानता फैली हुई थी, वो इन सब के क्या थे, खिलाफ थे। He wanted to establish Ram Rajya. Establish means स्थापित करना। राम राज्य हम जानते ही हैं, जिस समय राम का राज्य रहा होगा उस समय बात कर रहे हैं, वह राम राज्य को स्थापित करना चाहते थे। बाई राम राज्य ही मीन्ट, राम राज्य से उनका मतलब था, मींट मीन्स मतलब या अर्थ था, राम राज्य से उनका अर्थ था द किंगडम ऑफ गॉड, ईश्वर का राज्य, ये ईश्वर का देश। राम राज्य से उनका मतलब था ईश्वर का राज्य। For him Ram and Rahim were one, उनके लिए, फॉर हिम उनके लिए राम और रहीम एक थे। And the same deity, deity means ईश्वर, अल्लाह या भगवान, और उनके एक ही भगवान थे। For his great contribution to the country, contribution means योगदान, उनके देश के महान योगदान के लिए। Indians call him the father of the nation. भारतीय लोग उनको राष्ट्र का पिता कहते हैं और बापू या फिर बापू कहते हैं। He was assassinated on thirtieth January 1948 by Nathuram Godse. Assassi assassinated राजनीतिक हत्या। उनकी नाथूराम गोडसे ने 30 जनवरी 1948 को राजनीतिक हत्या कर दी थी। सिंस देन, तब से ही this sorry ten thirtieth January is observed as Martyrs Day in India. तभी से 30 जनवरी भारत में शहीद दिवस के रूप में मनाई जाती है, ऑब्जर्व्ड मनाई जाती है। तभी से भारत में 30 जनवरी शहीद दिवस के रूप में मनाई जाती है। <clears throat> डियर स्टूडेंट, आपका चैप्टर समाप्त होता है और इस चैप्टर के जो एक्सरसाइज है वह हम इसके अगले भाग में देंगे। पूरा वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। हमारे चैनल को सब्सक्राइब व लाइक करना ना भूलें।